जो चिल्वन है ये जो आचल है चहरे पर मासूमियत आखों में सपनी और अदाओं में नजाकत बेपर्वा खुबसूर्टी की मिसाल लेना चंदा वरकर ने परदे पर अपने हर रंग से लोगों का दिर जीत लिया था अपनी अदाओं से सबको अपना दिवाना बनाने वाली इस अभिनेत्री के आज के बारे में हम आपको बताने वाले हैं तो बनिये रहेंगा वीडियो के अंत तक 29 अगस्त 1950 को जन्मी सत्तर के दशक के मशूर अभिनेत्री लीना इस साल अपना 71 जरम दिन मना रही हैं फिल्मों में आने से पहले लीना विग्यापनों में काम करती थी और वहीं उन्हें एक्टर सुनिलदत ने देखा जिसके बाद उन्होंने उनको फिल्म मन का मीट में साइन कर लिया वो भी अपनी अपोज़र्ट सुनिलदत से मिले मौकी के बाद लीना के सुनहरे सबर की शुरुआत हो गई फिल्मों में उन्हें सफलता मिले लगी और वो नई उचाईयां छुने लगी थी लीना बहुत ही रोडी वादी सोच के थी यहीं वज़ा रही कि उन्होंने फिल्मों में कभी ना तो बिक्नी पहनी और ना ही कभी कोई फोटो शूट करवाया उनकी तो आँखों में ही वो जादू था कि हर कोई उनका दिवाना हो जाता था हाला कि लीना की निजी जिन्दगी में काफी उथल पुथल मचे रही लीना ने एक से बढ़कर एक हिट फिल्मों में काम किया और उनकी खोब सूटी के भी सभी देवाने थे लेकिन उनकी शादी शुदा जिन्दगी कभी पट्री पर नहीं चल पाई लीना महस 24-25 साल की थी जब उन्होंने सिधार्ट बंडोकर से शादी कर ली सिधार्ट बंडोकर के एक बड़े राजनीतिक परिवार से तालुप थे हाला कि शादी की कुछ समय बाद ही एक दुरगटना में सिधार्ट का निधन हो गया और 25 की उम्र में ही लीना विद्वा हो गई बताते हैं कि कम उम्र में विद्वा हो जाने की कारण उस वक्त लीना को लोग तानी मारा करते थी कुछ लोग उनके लिए खराफ शब्दों का इस्तिमाल भेकने लगे थी जिसके बाद उन्होंने आत्माहत्या का मन भी बना लिया था किशोर कुमार जिन से एक बार फिर उन्होंने प्यार करना सिखा दोनों के बीच दोस्ती हुई और फिर प्यार इसके बाद दोनों पर नहीं दुनिए लेना के प्ता आर्मी के अफसरत अवाइनकी नहीं पिश्व कुमार के में घर के बाहर ही धरनित गये醒 इतना ही नहीं साथ में वो गाना भी गाने लगे नफरत करने वालों के सीने में प्यार भर दो ये गाना किशोर कुमार गाते रहे वैसे तो आर्मी आफिसर होने के नाते लीना के पिता थोड़ी जादा सक्थ है लेकिन किशोर कुमार की कोशिश और गानों से उनका दिल पे घल गया और उन्होंने इस रिष्टे को स्विकार कर लिया इसके बाद साल 1980 में किशोर कुमार और लीना की शादी हो गई और इसके बाद उन्होंने एक बेटी को जर्म दिया जिसका नाम सुमित कुमार है शौदी के कुछ सालों बाद किशोर कुमार भी चल बसे अब लीना अपने बेटे के साथ ग्लैमर इंडस्ट्री से दूर रहती है आज लीना 72 साल की हो चुकी है और पहले के मुताबिक काफी जादा बोड़ी भी नजर आती है जिसका अंदाजा आप उनकी थस्वीरों से भी लगा सकते हैं आज ये कितनी बदल चुकी है और कितनी बुड़ी हो चुकी है तो दोस्तो अभी के लिए तो बस इतना है मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिये और हाँ अगर आपको अपनी किसी फीवरिट कलाकार के बारे में जानकारे चाहिए तो उसका नाम हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन करके ज़रूर बताए